यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Google camera eight point two update के बारे में। नया वाला जो यूज़र इंटरफेस है ऐड किया गया है एंड कुछ नया इंटरेस्टिंग फीचर्स भी यहाँ पर अवेलेबल है gcam के साथ। एंड इस गूगल कैमरा के साथ भी फोटो सैंपल भी शेयर करने वाले हैं। आईफोन जैसा फोटोज को क्लिक कर सकते हो। तो वीडियो जो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला आइकॉन को दबा के ऑल सेलेक्ट करके इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो। तो इस gcam के साथ जो मल्टीपल लेंस का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, telephoto lens, ultrawide lens, macro lens का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा, जो कि बाय डिफॉल्ट एनेबल नहीं होता है, आपको अलग से सेटिंग्स में जाके एनेबल करना होगा। एंड यहाँ पर फ्लैश का ऑप्शन है, एच डी आर मोड का ऑप्शन है, H D R enhance mode का ऑप्शन है, रॉ फोटोज का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा, टाइमर का जो ऑप्शन है यहाँ पर अवेलेबल है। यहाँ पर जो है व्यू फाइंडर के साथ जो है पर चेंजेस देने को मिलेगा, रीडिजाइन you आई देखने को मिल जाएगा। प्लस यहाँ पर जो बटन है इसके साथ भी यहाँ पर जो है चेंजेस देखने को मिलता है। यहाँ पर नाइट साइड मोड के ऊपर जो रॉ फोटोज का ऑप्शन है, एस्ट्रो फोटोग्राफी का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। बाकी यहाँ पर फोकस के ऊपर auto, near, far, infinity, manual focus का ऑप्शन है। एंड यहाँ पर वन एक्स टू एक्स का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। प्लस यहाँ पर टेन एक्स तक जूम का ऑप्शन है एंड ब्राइटनेस शैडो को एडजस्ट करने का ऑप्शन है। पर ऑटो फोकस को लॉक करने का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। रिसेंटली हमने गूगल कैमरा एट पॉइंट नाइन का जो लेटेस्ट बिल्ड है उसका रिव्यू वीडियो अपलोड किया है। आप सिंपली gcam का जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाके चेकआउट करके देख सकते हो। एंड इस गूगल कैमरा का डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ पर जाके इस gcam को डाउनलोड कर सकते हो। Android ten, Android eleven, Android twelve, Android thirteen, Android fourteen के साथ ये जो gcam का जो बिल्ड है काम कर जाएगा। पोर्ट्रेट मोड के साथ जो है फेस रिटचिंग का ऑप्शन है। यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड के साथ जो है H D R enhance mode को भी यूज कर सकते हो। H D R enhance mode के साथ जो है बढ़िया डिटेल्स देखने को मिल जाएगा, बढ़िया फोटो क्वालिटी देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर टाइमर का जो ऑप्शन से काम करता है एंड पोर्ट्रेट मोड के साथ जो है एट पॉइंट थ्री एक्स तक जूम का जो ऑप्शन से काम करेगा। बाकी यहाँ पर H D R enhance mode, raw photos, ये सभी ऑप्शन है। अगर बात करें पर वीडियो रिकॉर्डिंग के बारे में, Redmi Note eleven device के साथ जो है वीडियो रिकॉर्डिंग काम नहीं कर रहा है। बाकी यहाँ पर स्लो मोशन टाइम लैप्स का ऑप्शन है, यहाँ पर वीडियो स्टेबलाइजेशन का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। बाकी यहाँ पर फोटो इस पर मोड का ऑप्शन है, यानी पर पैनोरमा का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। अगर आप चाहो तो गूगल कैमरा के साथ जो है थ्री सिक्सटी फोटोज को क्लिक कर सकते हो, यहाँ पर horizontal, wide angle and vertical photos को क्लिक कर सकते हो। प्लस यहाँ पर पैनोरमा का जो ऑप्शन है वर्टिकल पैनोरमा फोटो क्लिक करने के लिए एंड यहाँ पर ऑडियो रिकॉर्डिंग का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। प्लस यहाँ पर वॉल्यूम बटन को आप एज ए शटर बटन की तरह यूज कर सकते हो, वॉल्यूम बटन के साथ भी फोटो क्लिक कर सकते हो, वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे, इसे भी ऐड किया गया है। यहाँ पर बात कर लेते हैं पर फोटो सैंपल के बारे में। तो हम जो है यहाँ पर आपके सामने लाइव कुछ फोटोज को क्लिक करने वाले हैं। इसके अलावा हमने आउटडोर में जाके भी कुछ फोटोज को क्लिक किया है इस gcam के साथ।
तो यहाँ पर जल्दी से कुछ फोटोज को क्लिक करते एंड यहाँ पर जो है एच डी आर मोड काम कर जाएगा, H D R enhance mode काम करते हैं। हमने यहाँ पर जो H D R enhance mode को एनेबल किया है। अगर आप H D R enhance mode को एनेबल करोगे तो यहाँ पर जो फोटो सेव होने में टाइम लगेगा, फोटो क्लिक होने में टाइम लगेगा। तो यहाँ पर इस गूगल कैमरा के साथ बाय डिफॉल्ट यहाँ पर H D R mode and raw photos के साथ हम फोटो क्लिक करने वाले हैं, देख सकते हो ऐसे भी ऑप्शन है। तो यहाँ पर हम जो फोटो क्लिक कर रहे हैं एंड फोटो को क्लिक करने के बाद जो है कुछ इस तरह से यहाँ पर ग्रीन टिन का जो है इशू देने को मिल रहा है, देख सकते हो कुछ इस तरह से जो है फोटो के ऊपर ग्रीन टिन का जो है इशू देने को मिल जा रहा है। इसे किस तरह से फिक्स करना होगा, इसे फिक्स करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर जो है सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में जाने के बाद जो है पिक्सल ऑटोमेटिक वाइट बैलेंस का ऑप्शन है, ऑटो वाइट बैलेंस का जो ऑप्शन है इसमें टैप करना होगा। इसमें टैप करने के बाद यहाँ पर जो पहला वाला जो ऑप्शन है वाइट बैलेंस कंट्रोल का जो ऑप्शन है इसे एनेबल कर देना होगा। तो यहाँ पर फोटो को क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर हम जो है फोटो क्लिक कर रहे हैं एंड फोटो क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर जो है फोटो इस तरह से देखने को मिल रहा है। नाउ यहाँ पर जो ऑप्शन है ऑटो वाइट बैलेंस का जो ऑप्शन है ये एनेबल हो जाएगा, इसे आपको एनेबल करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर सेटिंग्स में जाके ऑटो वाइट बैलेंस को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो ऑटो वाइट बैलेंस का जो ऑप्शन है व्यू फाइंडर के ऊपर इसे एनेबल करना होगा। इसे एनेबल करने के बाद अगर आप फोटो को क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर जो है ग्रीन टिन का जो इशू है देखने को नहीं मिलेगा। देख सकते हो यहाँ पर ग्रीन टिन का जो इशू है देखने को नहीं मिल रहा था। ऑटो वाइट बैलेंस को डिसेबल करने के बाद जो है ग्रीन टिन का जो इशू है देखने को मिल रहा है। तो एनीवे जल्दी से कुछ फोटोज को क्लिक करते हैं अभी फिलहाल ऑटो वाइट बैलेंस को एनेबल करके। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने जो है वन एक्स के साथ जो फोटो क्लिक किया है, उसके बाद जो है टू एक्स के साथ जो फोटो क्लिक करते हैं। यहाँ पर टैप टू फोकस का जो ऑप्शन है आप सिंपली पर टैप करके भी फोकस कर सकते हो। इस ऑप्शन के साथ जो ब्राइटनेस एंड जो शेडो है उसे भी आप जो है एडजस्ट कर सकते हो। उसके साथ साथ और भी कुछ फोटोज़ को क्लिक करते हैं। हम यहाँ पर जो मल्टीपल एंगल के साथ जो है फोटो क्लिक करने वाले हैं, देखते हैं किस तरह से पर जो है क्वालिटी देखने को मिलेगा इस गूगल कैमरा के साथ, इस जी कैम के साथ। एंड यहाँ पर जो शटर स्पीड है काफ़ी फास्ट है, बहुत ही फास्ट जो है आप फोटो क्लिक कर सकते हो। बाकी यहाँ पर हमने जो है ढेर सारी फोटो को क्लिक किया है। एंड अगर बात करें पर फ्रंट कैमरा के बारे में तो यहाँ पर फ्रंट कैमरा को भी ट्राई करके देखते हैं। तो यहाँ पर फ्रंट कैमरे के साथ जो है फेस रिटचिंग का ऑप्शन है, एच डी आर मोड का जो ऑप्शन है फ्रंट कैमरा के साथ भी काम कर जाएगा। यहाँ पर फ्लैश लाइट को एनेबल कर सकते हो फ्रंट कैमरे के साथ। रॉ फोटोज का ऑप्शन है, टाइमर का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। एनीवे फ्रंट कैमरे के साथ भी कुछ फोटोज को क्लिक करते हैं। एंड यहाँ पर जो है सेव सेल्फीज प्रीव्यू का जो ऑप्शन हमने अलग से एनेबल किया है।
तो यहाँ पर हमने जो मल्टीपल फोटोज को क्लिक किया है, देखते हैं किस तरह से पर जो क्वालिटी देखने को मिलता है इस gcam के साथ। तो यहाँ पर इस गूगल कैमरा के साथ जो कुछ इस तरह से क्वालिटी देखने को मिल गया है, काफ़ी बढ़िया जो है पर नेचुरल कलर देखने को मिलता है, एक्यूरेट कलर देखने को मिलता है। तो कुछ इस तरह से आप जो है ग्रीन टिंट का जो प्रॉब्लम है उसे आप जो फिक्स कर सकते हो गूगल कैमरे के साथ ऑटो वाइट बैलेंस को एनेबल कर सकते। बाकी फोटो के ऊपर जो डिटेल्स है काफ़ी बढ़िया है, इवन जूम करने के बाद भी बढ़िया डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। काफ़ी हद तक जो है पर नेचुरल ब्लर भी देखने को मिलता है। एंड इस तरह से जो है पर ओवरऑल फोटो क्वालिटी है। बाकी आपको फोटो सैंपल कैसा लगा आप जरूर से कमेंट करके बताना। यहाँ पर ऑटो वाइट बैलेंस के साथ भी इम्प्रूवमेंट है। बाकी देख सकते हो ओवरऑल जो फोटो क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर जो लाइट बैलेंस है वो भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिलता है। इस gcam का डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ पर जाके इस gcam को डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर इस तरह से ओवरऑल फोटो क्वालिटी देखने को मिलता है। एंड फ्रंट कैमरे की अगर बात करें, फ्रंट कैमरे के साथ भी जो डिटेल्स है काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड के साथ भी नेचुरल ब्लर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा हमने आउटडोर में जाके भी कुछ फोटोज़ को क्लिक किया है। तो अगर आपको नेचुरल कलर पसंद है तो इस गूगल कैमरे के साथ जब काफ़ी हद तक जो है नेचुरल कलर के साथ जो फोटोज को क्लिक कर सकते हो। फोटो के ऊपर जो डिटेल्स है काफ़ी बढ़िया है, इवन जूम करने के बाद भी बढ़िया डिटेल्स देखने को मिलता है। यहाँ पर H D R mode, H D R enhance mode काम कर जाएगा, एक्यूरेट कलर देखने को मिलता है। यहाँ पर close to accurate and natural colour के साथ साथ अगर आप चाहो तो वाइब्रेंट कलर के साथ भी फोटोज को क्लिक कर सकते हो। काफ़ी बढ़िया जो है जो है आईफोन जैसा iPhone like photos को क्लिक कर सकते हो। D S L R जैसा ब्लर, नेचुरल ब्लर यहाँ पर देखने को मिलता है। सोशल मीडिया रेडी फोटोज को क्लिक कर पाओगे इस गूगल कैमरा के साथ। एंड फोटो के ऊपर जो नॉइस है उसे भी रिड्यूस किया गया है, लेस नॉइस देखने को मिलेगा main lens, ultra wide lens, macro lens के साथ। एंड वाइब्रेंट कलर देखने को मिल जाएगा ऑलमोस्ट सभी लेंस के साथ। बाकी आपको फोटो सैंपल कैसा लगा आप जरूर से कमेंट करके बताना। एंड रिसेंटली हमने गूगल कैमरा एट डॉट नाइन का जो लेटेस्ट बिल्ड है उसका रिव्यू वीडियो अपलोड किया है। आप सिंपली gcam का जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाके चेकआउट करके देखो। एनीवे यहाँ पर फोकस के रिलेटेड कोई भी इशू नहीं है, बहुत ही फास्ट जो है पर फोकस देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पर ऑटो वाइट बैलेंस को ऐड किया गया है, ऑटो वाइट बैलेंस के साथ जो है एक्यूरेट कलर देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर शेडो हाईलाइट कलर के साथ भी यहाँ पर इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। एंड ये फोटो भी देख सकते हो, पर जो लाइट बैलेंस है काफ़ी बढ़िया है, better colour with better details देखने को मिलता है, लेस नॉइस के साथ बढ़िया डिटेलिंग देखने को मिल जाएगा।
एंड इस gcam को आप एज ए डेली ड्राइवर की तरह भी यूज़ कर सकते हो। ऑलमोस्ट सभी जो ऑप्शन से काम कर जाएगा, सभी जो फीचर्स यहाँ पर काम कर जाएगा। परफेक्ट gcam का बिल्ड है। इवन सेल्फी के साथ भी बढ़िया डिटेल्स देखने को मिलता है। यहाँ पर कोई भी इस gcam के साथ जो इशू हमने यहाँ पर फेस नहीं किया है। यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड एंड सेल्फी का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। यहाँ पर एस्ट्रो मोड भी काम करता है, बेटर फोटो देखने को मिलेगा नाइट मोड के साथ। एंड यहाँ पर जो है ब्राइट लाइट फिक्स का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, एक्सेलेंट नेचुरल कलर के साथ जो फोटो क्लिक कर सकते हो। प्लस यहाँ पर E I S O I S video stabilization का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। यहाँ पर जो डायनेमिक रेंज है वो भी काफ़ी बढ़िया है, परफेक्ट डायनेमिक रेंज देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर सैचुरेशन एंड कॉन्ट्रास्ट के ऊपर जो काफ़ी बढ़िया बैलेंस देखने को मिलता है। ओवरऑल जो फोटो क्वालिटीज gcam के साथ जो है काफ़ी बढ़िया है। डेफिनेटली आप इस gcam को ट्राई करके देखो आपके डिवाइस के ऊपर। एंड आपको फोटो सैंपल कैसा लगा आप जरूर से कमेंट करके बताना। एंड ये जो gcam का जो बिल्ड है दोस्तों ऑलमोस्ट सभी डिवाइस के ऊपर काम कर जाएगा। एंड वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला आइकॉन को दबा के ऑल सेलेक्ट करके इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो। Thank you very much for watching this video. Have a nice day. Bye bye.